हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं? I hope आप लोग ठीक होंगे। आज जो रेमेडी लेकर आए हूँ फ्रेंड्स, बहुत ही यूज़फुल होने वाला है। तो फ्रेंड्स, अचानक से शादी या फिर पार्टी आ जाता है, अपने चेहरे को निखारने के लिए हम बाहर के चीज़ को यूज करते हैं चेहरे पे, तो उससे और भी हमारे चेहरे ख़राब हो जाता है और फिर उस बुरा असर स्किन पे होने लगता है। तो फ्रेंड्स, आज जो ये रेमेडी लेकर आए हूँ बहुत ही कमाल का है, कॉलगेट और फिर इस तरीके से नींबू से। तो जिनके चेहरे पे छाइयाँ का शिकायत है या पिंपल्स हो गया,
चेहरे ड्राई हो गया है तो ये सब होम रेमेडी से आपका
है, तो हमें ये होम रेमेडी को बनाने के लिए हमें लेना है इस तरीके से कॉलगेट और नींबू। इसमें क्या-क्या चीज़ मिलाना है वो फ्रेंड्स आप लोग वीडियो में बने रहें। तो फ्रेंड्स, हमारे जो ये होम रेमेडी है वो कोई नुकसान भी नहीं करता है चेहरा पे और हमारा चेहरा खूबसूरत और निखार देता है। आप पार्लर जाने के लिए भी भूल जाएंगे। फ्रेंड्स, हमारे चैनल पर न्यू है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और शेयर भी कर दें। इस तरीके से लेना है एक कटोरी और इसको होम रेमेडी को बनाने के लिए हमें दो चार चीज़ का ज़रूरत पड़ेगा। फ्रेंड्स, आप देखकर चौंक जाएंगे, इतना अच्छा आपका चेहरे पे ग्लो आ जाएगा, इतना अच्छा बेदाग हो जाएगा आपका चेहरा। फ्रेंड्स, अब इसके लिए देखिए चेहरे पे दाग है, छाइयाँ हैं, तो इसके लिए आप पार्लर तो जाते ही हैं और या फिर बाहर का आप यूज करते हैं, उसमें बहुत तरह के केमिकल मिलाया हुआ रहता है जिससे हमारे चेहरे बहुत ही नुकसान हो जाता है। तो फ्रेंड्स, ये होम रेमेडी है, कोई भी आपके चेहरे पे नुकसान नहीं होगा। यहाँ पे हमें ले लेना है सबसे पहले दो तीन चम्मच दूध लेना है। उसके बाद हमें ले लेना है इस तरीके से नींबू। तो फ्रेंड्स, ये नींबू है, इसको हम लेंगे हाफ चम्मच, ज़्यादा नहीं लेंगे। इसमें दो चार बूंद इसमें हम डालेंगे तो ये दूध जो है वो फट जाएगा। तो फ्रेंड्स, पनीर को फाड़ने के लिए हमें नींबू का यूज करते हैं, तब जाकर पनीर फटता है। अब उस पनीर में बहुत ही
पनीर में प्रोटीन भरपूर मात्रा होता है और विटामिन भी होता है। इसके लिए
लिए हैं दूध और फिर यहाँ पे नींबू आधा चम्मच। इसको हमें अच्छी तरीके से मिक्स करना है। अब इसे मिक्स करेंगे फ्रेंड्स, तो ये कच्चा दूध है, ये फट तो जाता ही है और ये ही हमारे चेहरे के लिए बहुत ही अच्छे से जो है हमारे चेहरे का, ये चेहरे पे लगाएंगे ना तो ये जो फटा हुआ दूध ये पनीर टाइप का बन गया है, ये ही हम चेहरा पे लगाएंगे। इसी से हमारा जो है बहुत सारे दाग धब्बे जो भी है वो सब क्लीन हो जाएगा। और यहाँ पे हमें डालना है, अब थोड़ा सा लेना है इस तरीके से कॉलगेट। तो हाँ, वाइट वाला ही कॉलगेट यूज करना, ठीक है ना। वाइट वाला कॉलगेट लेना है हमें, बस थोड़ा सा लेना है, ज़्यादा नहीं लेना है। इसको हम इस तरीके से, थोड़ा सा मेरा कॉलगेट ख़त्म हो गया है, यहाँ पे ले लेना है, हल्का सा नाम का लेना है, ज़्यादा नहीं लेना है, ठीक है। हल्का सा ही डालना है क्योंकि कॉलगेट जो है ना चेहरे को बहुत ही क्लीन कर देता है फ्रेंड्स, इसलिए हमें ज़्यादा नहीं लेना है क्योंकि आप दांत को साफ़ करते हैं तो दांत जितने गंदे होते हैं फिर भी वो क्लीन कर देता है ना। उसी तरीके से चेहरा है, चेहरा पे हमें अप्लाई करेंगे इसे, इसलिए हमें थोड़ा सा लेना है क्योंकि हमारे चेहरे में जितनी भी गंदगियाँ होगी वो सब रिमूव कर देगा। और इसमें हमें करना क्या है फ्रेंड्स, आप लोग बने रहिए वीडियो में, स्किप करिएगा तो फिर आपको पता नहीं चलेगा। थोड़ा सा हमें और भी लेना है और इसको अच्छी तरीके से हमें मिक्स कर लेना है। तो देखिए ये एक झाग बन गया है और गाढ़ा हो गया है, ये चेहरे पे ये बहुत ही अच्छे से लग जाएगा। और फ्रेंड्स यहाँ ये हमें इसमें और भी एक चीज़ मिलाना है और फिर किस तरीके से हमें लगाना है, रिमूव किस तरीके से करना है, उस सब वीडियो में हमें बताएंगे। तो आज दो टिप्स लेकर आए हैं फ्रेंड्स, आप दोनों टिप्स को देखिए कि हमें किस तरीके से दो चीज़ से अपने चेहरे को बेदाग और अपने चेहरे में लाइट ला सकते हैं। तो बस यहाँ पे हमें थोड़ा सा लेना है हल्दी, तो हल्दी लेना है, अच्छे वाले हल्दी लेना है, ठीक है। और इसको भी मिक्स कर देना है। थोड़ा सा हमें यहाँ पे डाल देना है बेसन। अब ये आप चाहें तो बेसन डाल सकते हैं, नहीं तो फिर आप हटा भी सकते हैं, डालना कोई ज़रूरी नहीं है। आपके चेहरे पे छोटे-छोटे बाल हैं तो आप इसमें बेसन डाल सकते हैं, उससे आपके बाल जो है वो बिल्कुल हट जाएगा फ्रेंड्स। तो आप इसे आपके चेहरे पे बाल का है बाल तो आप इस तरीके से डाल सकते हैं बेसन या फिर आटा डाल सकते हैं। तो बस यहाँ पे अब आपको हम अप्लाई करके दिखाते हैं फ्रेंड्स। इस तरीके से अपने चेहरे पे आप इस तरीके से अप्लाई करेंगे और फिर इसको जो है ना आप इसे अच्छे तरीके से मसाज करते हुए अप्लाई करना इस, और 10 मिनट तक हमें इसे चेहरे पे लगा हुआ रहने देना है। तो फ्रेंड्स यकीन मानिए आपका चेहरा जो है वो बहुत ही खूबसूरत हो जाएगा, गोरा हो जाएगा और फिर दाग धब्बे जितने भी आपके चेहरे पे है या फिर ड्राई स्किन हो गया है तो वो सब आपका, उम, ये 2-3 बार एक बार में ही आपको जो है फ़र्क नज़र आने लगेगा और हफ्ते में 2 बार इसे यूज कर सकते हैं। ये होम रेमेडी है, कोई नुकसान नहीं करेगा। और इस तरीके से हम अप्लाई कर कर 10 मिनट छोड़ देंगे। उसके बाद हमें ले लेना है इस तरीके से टमाटर लेना है, इस तरीके से कटा हुआ टमाटर ले लेना है और इसमें हमें डालना है चीनी। अब इसमें हमें चीनी डाल दिए हैं, आप थोड़ा सा कॉफ़ी भी ले सकते हैं, नहीं तो फिर इस तरीके से चीनी भी लें, ठीक है। अब हम चेहरे पे इस तरीके से स्क्रब करेंगे। ये जो है टमाटर और चीनी, इससे बहुत ही अच्छे से स्क्रब हो जाता है और जितने भी हमारे ये हैं वो सब क्लीन हो जाएगा। तो फ्रेंड्स इसी से मसाज करना है, ठीक है। इस तरीके से आप मसाज करेंगे ना तो फिर आपका चेहरा तो गोरा हो ही जाएगा, जितने भी दाग धब्बा है वो सब भी हट जाएगा, क्योंकि ये टमाटर जो है बहुत ही अच्छे से चेहरे को क्लीन करता है। तो देखिए फ्रेंड्स कितने अच्छे से हमारा इस तरीके से आपका चेहरा गोरा और लाइट आ जाएगा। तो आज का वीडियो आप लोग को कैसा लगा फ्रेंड्स, थोड़ा सा भी
थोड़ा सा भी मेरा वीडियो अच्छा लगा फ्रेंड्स तो लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करना फ्रेंड्स। मिलती हूँ कल का वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय। कैसा लगा कमेंट्स बॉक्स में।